हिमास्टल प्रदेश की राजधानी शुमला में आमादमी पार्टी ने प्रदेश में सेलफी विद स्कूल अभ्यान की शुरुआत की है प्रदेश में पहली बार 68 विदान सबा सीटो पर चुनाव लड़ने जा रही पार्टी शुक्षा विवस्था को मुद्दा बना कर बीजेपी कॉंग्रेस को घेरने का प्रयास कर रही है आमादमी पार्टी हिमास्चल के अध्यक सुर्जे ठाकूर ने यस अव्यान की शुरुआत की है आप प्रवक्ता गौरव शर्मा ने बताया की लोग सेलफी विद स्कूल के द्वारा बीजेपी कॉंग्रेस को खुद बताएंगे की इतने सालों में दोनों पार्टियों ने बच्चों के लिए क्या किया हुए निरंतर उसमें काम करते हुए आज हमारे जो अधक शैसुरी ठाकूर जी उन्होंने एक आज अभ्यान की शुरुआत की है ऑन-लाइन और उन्होंने उस अभ्यान को जो नाम दिया है वो सेलफी विद स्कूल है हम आदमी पार्टिय चाहते हैं कि पूरे प्रदेश के अंदर जो भी लोग हैं भी भागवख हैं शिक्षक हैं को अपने आसपा स्कूल में जाएं और स्कूलों की हालत को सेलफी में कैद करके वो साजा करें सोचल मीडिया पे वर्टसैप पे ट्वीट करें और हमने एक वर्टसैप नंबर भी साजा आपके साथ अभी किया है उस वर्टसैप नंबर पे हमें बेजे क्योंकि हम इसमें समीलित करना चाहते हैं हिमाच प्रदेश की जन ताको क्योंकि शिक्षा का जो एक मुद्दा है वो बहुन गयान मुद्दा है और हमारे बच्चो वह है सलफी विज स्कूल उसमें हम चाहते हैं कि लोग जाएं और सलफी स्कूलों के साथ ले और एक छोटा जो ख़िप भी बनाएं उस स्कूल के साथ अपना कि क्या कमिया यहां है को क्या चाहते से किस तरीके से बहातरी होनी जाईए इन सारी चीजों पर उपनी बाते करें हमें भी बेजें और सरकारों को दोनों सरकारों को पिताए को उच्पल हिमाचल के लिए शुम्ला से ब्यूरर रिपोर्ट हिमाचल प्रदेश के विश्वस्निय ज्वेलर पूशिन ज्वेलर 16